हरियाणा के चार जिलों में सरकारी अस्पताल के डॉक्टर्स ने कुछ घंटे की सांकेतिक हड़ताल की। Karnal के दो डॉक्टर्स की चार्जशीट, क्योंकि दो डॉक्टर्स को यहां पर चार्जशीट किया गया, जिसको लेकर डॉक्टर्स में गुस्सा है। उन्होंने कहा कि सरकार को इस मामले की पूरी जांच करनी चाहिए। Karnal से हमारे संवाददाता की रिपोर्ट आप देखें।
पूरे प्रदेश भर में सरकारी अस्पताल डॉक्टर से जूझ रहे हैं क्योंकि वहां पर डॉक्टर्स की कमी है। ऐसे में अब चार डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक कार्रवाई की जाती है जिसमें डॉक्टर्स को चार्जशीट किया जाता है। हम इस वक्त Karnal में मौजूद हैं, आप देख पा रहे हैं ये नागरिक अस्पताल की तस्वीर है। यहाँ पर तमाम डॉक्टर्स एक सांकेतिक हड़ताल पर हैं और ओपीडी जो है कुछ घंटों के लिए बंद है। मरीज भी परेशान जरूर हो रहे हैं, लेकिन डॉक्टर्स ने ये कहा है कि अगर आज ओपीडी तीन बजे तक चलानी पड़े तो वो तीन बजे तक भी चलाएंगे, मरीजों को परेशान नहीं होने देंगे, लेकिन अपनी आवाज सरकार तक पहुंचाएंगे क्योंकि Karnal जिले के दो डॉक्टर्स को चार्जशीट किया गया है। तमाम डॉक्टर्स हमारे साथ हैं, उनसे एक बार जान लेते हैं कि आखिर पूरा मुद्दा क्या है। सर, आखिर आप लोगों को सड़कों पर क्यों उतरना पड़ा? काले बिल्ले लगाकर आज आप एक सांकेतिक हड़ताल क्यों कर रहे हैं?
अ, हमारे बहुत सिंपल रिक्वेस्ट है अपनी हायर अथॉरिटीज़ से कि उन्होंने एक एनएचएम से टीम ने आकर हमारे दो पीएचसी के डॉक्टर्स को चार्जशीट कर दिया, बिना उनसे कोई स्पष्टीकरण लिए, बिना उनका पक्ष जाने, बिना सीएमओ का पक्ष जाने और उनके एसएमओ का जो हमारे डिस्ट्रिक्ट में किसी का भी बिना पक्ष जाने या उनको एक मौका भी नहीं दिया गया कि वो अपनी बात सरकार के सामने रख सके। एक ही ड्यूटी जिसको चार्जशीट किया गया, सरकार के नियम अनुसार, उनके आदेश अनुसार पंचकुला तीन दिन की ट्रेनिंग पे लगा हुआ था। दूसरे डॉक्टर ने कई बार लिख के दिया हुआ था कि यहाँ स्टाफ की कमी है। जो गलती निकली अगर वो है तो, जिसको अभी भी स्टाफ ने नकारा है, हमारे जो स्टाफ नर्सेज हैं, एक पीएचसी पे उन्होंने कहा कि कोई अवेलेबल नहीं था, जबकि स्टाफ नर्सेज ने अपना कहा कि हमारा रोस्टर था, हम अवेलेबल थे। दूसरी पीएचसी पे पहले लिख के दिया गया कि यहाँ केवल दो स्टाफ हैं, यहाँ चौबीस घंटे सर्विसेज देना बहुत मुश्किल है, हम किसी तरह सवेरे शाम की सर्विसेज रेगुलरली दे रहे हैं। तो हमारा सिर्फ अपील हायर अथॉरिटी से इतना है कि बिना गलती के और बिना किसी को मौका दिए इस तरह सेक्शन सेवन की चार्जशीट पहले भी हम प्रेस के माध्यम से बता चुके हैं, तीन सौ दो की सज़ा होती है एक सरकारी कर्मचारी के लिए।
चाहते हैं कि एक जांच होनी चाहिए और जो डॉक्टर्स को चार्जशीट किया जा गया है उन्हें वापस ले लिया जाए, और अगर यहाँ पर कोई हल नहीं निकलता है तो फिर 6 तारीख को एक बड़ी मीटिंग रखी जा रही है तमाम हरियाणा भर के डॉक्टर्स की तरफ से, और उसमें कुछ हल निकालने का प्रयास किया जाएगा। Khabrain Abhi Tak के लिए Karnal से हिमांशु नारंग।